So hi this is Prabhat Ranjan और आज की वीडियो review कर रहे होंगे triple I T V I C D Indian Institute of Information Technology Vadodara international campus Diu की। तो triple I T V I C D हमारे दीव, दमन एंड दीव में स्थित एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाला इंस्टीट्यूट है जिसकी स्थापना 2020 में हुई थी। और बात करें एनआईआरएफ रैंकिंग की तो काफी नया इंस्टीट्यूट है जिसकी वजह से अभी तक इनके पास कोई भी एनआईआरएफ रैंकिंग अवेलेबल नहीं है। हर college review की तरह आज की इस वीडियो में भी सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है like placements, admission process, cut off, fee structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर ले placement के साथ। तो सबसे यूनिक पॉइंट या फिर कहूं तो हाईलाइट करने वाला पॉइंट यही है कि 2020 में जस्ट इनका स्टार्टिंग हुआ है, तो फर्स्ट बैच जो होगा इनका 2020 से लेकर 24 तक होगा। तो फर्स्ट बैच की placement अभी चल रही होगी जो कि कुछ महीनों में राउंड अप होने वाली होगी। तो जो एक्चुअल placement डेटा है वो अगले साल ही आपको जानने को मिलेगा। अभी तो फर्स्ट बैच का placement चल ही रहा है। तो प्लेसमेंट्स के बारे में कुछ नहीं कह सकते, बस ये पॉइंट हाईलाइट कर दूं कि इनका प्लेसमेंट्स ट्रिपल आईटी वडोदरा के साथ ही चल रहा होगा, यानी कि ट्रिपल आईटी वडोदरा और triple IT Vadodara international campus Diu, इन दोनों का placement एक साथ चलेगा। तो जो आप ट्रिपल आईटी वडोदरा का placement देख सकते हो, काफी कुछ सिमिलर placement ट्रेंड आपको इस campus के भी देखने को मिल रहे होंगे। तो बस यही सारी चीजें थी placement को लेकर। एक आइडिया मैंने दे दिया कि किस तरीके के प्लेसमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसा ट्रिपल आईटी वडोदरा का placement है, सिमिलर कुछ स्टेटिस्टिक्स आप मानकर चल लीजिए, उसे थोड़ा सा कम मानकर चलिए या थोड़ा सा और कम, बट बहुत ज्यादा फर्क नहीं आ रहा होगा। काफी कुछ वही सारी चीजें हमें देखने को मिल रही होंगी। अब एक्चुअल डेटा तो हमें अगले साल ही जानने को मिलेगा। तो अब बात कर ले अगर हम admission प्रोसेस की, तो सबसे पहले आप jee mains का एग्जाम दे रहे होंगे। jee mains में जो भी रैंक बनेगा उसके बेसिस पर जोसा सीसेप काउंसलिंग में आपको कॉलेजेस और ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे। तो बात कर लेकर हम cutoff की, तुम्हारे पास जोसा 2023 round 6 general student gender neutral category cut off के स्क्रीनशॉट लगे हुए हैं। सिर्फ और सिर्फ एक ब्रांच है कंप्यूटर साइंस engineering, जिसका क्लोजिंग रैंक था 34,862। अब अगर आपको हर ईयर, हर राउंड, हर कैटेगरी cutoff चाहिए तो आप college प्रवेश के वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। बात कर ले fee स्ट्रक्चर की, तो हमारे सामने detailed institute fee, tuition, hostel, mess fee का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है। इन टोटल आपका 4 साल का बीटेक fee 12.5 लाख के आसपास देखने को मिलेगा। अब फाइनली हम पहुंचते अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा कि जो आप देख पा रहे हो ट्रिपल आईटी वडोदरा आईसीडी, अब इसमें हम जो बात करें full form international campus Diu, full form यही हुआ ना, Indian Institute of Information Technology Vadodara का International campus Diu. अब इसमें इंटरनेशनल का मतलब क्या है, तो ट्रिपल I T V I C D ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर लिख रखा है, इस इंटरनेशनल का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जो भी फॉरेन के स्टूडेंट्स हैं, एनआरआई स्टूडेंट्स होंगे, उनको खासकर उन्हें ध्यान में रखकर इस इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई है।
तो अभी तो हाल फिलहाल आपका जो भी इंडियन स्टूडेंट्स है सारे ही लोग अच्छे खासे मात्रा में जा रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे बोला जा रहा है जैसे जैसे इस इंस्टीट्यूट की मतलब और थोड़ा सा नाम बढ़ेगा तो जैसे जैसे एनआरआई और आना चालू करेंगे तो उनका कोटा थोड़ा सा और सीट्स बढ़ाया जाएगा, ठीक है। और बस यही बात है, मतलब अभी तो दोनों ही स्टूडेंट्स ले रहे होंगे, चाहे आपका इंडियन हो चाहे एनआरआई हो, बट बोला गया है कि एनआरआई के लिए थोड़ा सा खास ध्यान, थोड़ा सा सीट्स इंक्रीज किया जाएगा, वरना इंटरनेशनल का मतलब यहाँ ये नहीं है कि इंडिया से कहीं बाहर campus है। ऑफ कोर्स आपको भी पता है दमन एंड दीव इंडिया के अंदर ही आता है, उसी में आपका campus है। तो अगर ढंग से बात कर लें इनके campus के बारे में तो दमन एंड दीव में 25 एकर्स का एक एजुकेशनल हब है। इस 25 एकर्स में आपको IIITV ICD तो देखने को मिलता ही है, साथ ही साथ आपको एक गवर्नमेंट college भी देखने को मिलेगा जिसमें B A, B com, B S C वाले स्ट्रीम्स हैं। पॉलिटेक्निक college भी है जिसमें diploma in mechanical, electrical, civil and marine engineering भी हो रही होती है। तो इन दोनों के साथ ही साथ हमारा IIITV ICD भी चल रहा होता है, यानी कि इन तीन सारी चीजों को कंस्टिट्यूट किया गया है 25 एकर्स के एजुकेशनल हब में। बात कर ले इसका infrastructure कैसा है पूरे ही एजुकेशनल हब ओवरऑल का, तो बहुत ही शानदार एक मॉडर्न हाईटेक infrastructure आपको देखने को मिलेगा। मतलब यानी कि जो इनका infrastructure, जो इनका कंस्ट्रक्शन किया गया है, बहुत ही एक मॉडर्न लुक में किया गया है। बात कर ले अगर हम हॉस्टल्स जो आपको मिल रहे होंगे IIITV ICD में, तो डबल शेयरिंग रूम्स देखने को मिल रहे होंगे और प्रॉपर वेल फर्निश्ड रूम्स होंगे। अलग से आपका सिटिंग एरिया जो होगा, पढ़ने वाला एरिया, प्रॉपर लैपटॉप रखने का जगह है, वहां एक स्टडी लैंप दिया गया है। आपके दो बेड्स है, दोनों ही साइड ऊपर में आपको स्टोरेज स्पेस देखने को मिलेगा और नीचे आपको कबर्ड्स भी देखने को मिलेंगे। इसी के साथ आपको टेबल, चेयर, ये सारी चीजें तो देखने को मिलेंगी और वेल फर्निश्ड रूम्स हैं। बात कर ले mess की, तो mess का खाना काफी बढ़िया बताया जा रहा है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स हाईलाइट कर रहे हैं कि mess का जो टेंडर है वो एक जायसवाल कैंटीन्स नाम के किसी फूड सर्विस प्रोवाइडर को मिला है। अब मुझे तो नहीं पता जायसवाल कैंटीन्स कैसे हैं कैसा नहीं है, बट स्टूडेंट्स तो बता रहे हैं कि गुजरात में जायसवाल कैंटीन्स का बोलबाला है, काफी बढ़िया खाना देते हैं। तो स्टूडेंट्स का मानना है कि mess का खाना काफी बढ़िया मिल रहा है, हॉस्टल्स भी काफी बढ़िया मिले हैं। इसी के साथ क्लासरूम्स भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिलेगा, वेल फर्निश्ड क्लासरूम्स है। तो infrastructure के मामले में कहीं भी कोई शिकायत नहीं है। बात कर ले अगर हम स्पोर्ट्स फैसिलिटी की, तो स्पोर्ट्स फैसिलिटी में आपका, अ, इंडोर में आपको जो भी टेबल टेनिस हो गया, कैरम, चेस, ये सारी चीजें बेसिक बेसिक देखने को मिल रही होंगी। इसी के साथ आपको आउटडोर में बास्केटबॉल जैसे कुछ और एक दो ग्राउंड्स भी देखने को मिल रहे हैं जहां पर आप क्रिकेट, फुटबॉल प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन इससे भी बड़ा पॉइंट हाईलाइट किया जा रहा है कि campus से 4 किलोमीटर दूर आपको एक गवर्नमेंट की तरफ से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स देखने को मिल रहा है, जिसमें आपका स्विमिंग पूल है, आपका क्रिकेट, फुटबॉल ग्राउंड, जो भी आप प्रैक्टिस करना चाहते हो, एथलेटिक्स, सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो आधा से ज्यादा इवन जिम की फैसिलिटी भी आपको स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में देखने को मिल जाएगी।
तो आधा से ज्यादा निपटारा तो आपका स्पोर्ट्स का वहीं हो जाता है और बाकी कुछ डेली नीड्स के लिए बचा खुचा campus के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। हॉस्टल्स बढ़िया है, क्लासरूम्स बढ़िया है, स्पोर्ट्स फैसिलिटी बढ़िया है। अगर बात कर ले हम एयरपोर्ट की, तो बताया जा रहा है कि 2.5 किलोमीटर दूर आपको campus से 2.5 किलोमीटर दूर एयरपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। अगर हम डिटेल में बात कर ले और क्या इनके ट्रांसपोर्टेशन facilities हैं, तो 2.5 किलोमीटर वाला मैंने दीव एयरपोर्ट बता ही दिया। 15 किलोमीटर दूर दिलवाड़ा रेलवे स्टेशन, 77 किलोमीटर दूर सोमनाथ रेलवे स्टेशन, 82.5 किलोमीटर दूर वेरावल जंक्शन रेलवे स्टेशन। अगर कुछ इवेंट्स की बात कर ले तो स्टूडेंट्स ने लिख रखा है committees and clubs keep organising the new events, quizzes, competitions and various interactive workshops and sessions like blitz chess tournament, EBSB quiz, Kala Kaushal, Codefista etcetera. तो इवेंट्स भी करवाए जा रहे हैं, लेकिन जितना मैंने देखा कि स्पोर्ट्स फेस्ट तो स्टूडेंट्स ने नाम लिया, but cultural and technical fest का नाम नहीं लिया। तो अगर आप IIITV ICD से इस वीडियो को देख रहे हो कोई भी स्टूडेंट, तो कुछ भी डिटेल आपको मेंशन करना हो, लाइक placement जब हो रहा होगा या फिर आज के डेट में भी जो placement स्टैट्स चल रहे हैं, जो भी आपको शेयर करना है, फिर क्या कुछ इवेंट्स होते हैं, फेस्ट होते हैं, क्या कुछ बात चल रही है, तो जो भी आपको मेंशन करना है अपना खुद का campus review, क्योंकि काफी नया campus है, प्लस पॉइंट्स तो डिस्कस हो गए हैं, लेकिन जब तक आप खुलकर सामने नहीं आओगे तब तक नेगेटिव पॉइंट्स campus के बाहर नहीं आएंगे। क्योंकि हम जानते हैं कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, चाहे आप चांद की ही बात कर लो, दाग तो चांद पे भी निकल आते हैं, तो कुछ छोटे बहुत या जो भी नेगेटिव पॉइंट्स भी होंगे तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूले, क्योंकि स्टूडेंट्स के लिए जितना पॉजिटिव पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, नेगेटिव भी उतना ही है। मैं तो नेगेटिव अभी बस यही कहूंगा जितना मुझे पता चला है कि एक छोटा सा campus है, बहुत ज्यादा बड़ा campus नहीं है, 25 एकर्स का, जिसमें आपका दो कॉलेजेस और है, गवर्नमेंट college, पॉलिटेक्निक, ये सारे लोग भी शेयर कर रहे हैं। इसी के साथ अभी तक प्लेसमेंट्स भी नहीं हुए, तो placement डेटा के बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, पॉजिटिव या नेगेटिव हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन एक पॉइंट जो सबसे शुरू में बतानी थी वो मिस हो गई है, और वो ये है कि आपको डिग्री IIIT Vadodara का ही मिल रहा होगा। तो आपके डिग्री पे IIITV ICD ना लिखकर IIIT Vadodara लिखा होगा। क्यों? क्योंकि ये इंस्टीट्यूट IIITV ICD को हम IIIT Vadodara का सैटेलाइट campus या फिर सिस्टर campus कह सकते हैं। अब इन दोनों का मतलब ये होता है कि एक्चुअल तो IIIT Vadodara का ही इंस्टीट्यूट है, लेकिन कहीं दूर वहां से कहीं और campus बनाना पड़ रहा है, क्योंकि उस एरिया के लोग इधर नहीं आ पा रहे, या फिर किसी भी वजह से थोड़े से दूर और भी हम फैसिलिटेट कर दे लोगों को, अपना ही campus का facilities, अपना ही campus से एफिलिएट करके दूसरे जगह भी एक campus सेटअप कर दे। तो एक एक्सटेंशन सेंटर कह सकते हो, एक ब्रांच कह सकते हो IIIT Vadodara का। तो इसलिए सर्टिफिकेट्स भी आपको डिग्री पे सब कुछ नाम वाम सब कुछ IIIT Vadodara का मिल रहा होगा। प्लेसमेंट्स IIIT Vadodara में हो रहे होंगे। लाइक बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स के नहीं तरह नहीं है, जैसे अभी हम बहुत सारे और IIIT डिस्कस करते हैं नए नए, कि मेंटर इंस्टीट्यूट कोई NIT या फिर IIT है।
तो उन सारे इंस्टीट्यूट्स में ये था कि मेंटर इंस्टीट्यूट का मतलब ये हुआ तीन चार साल पांच साल के लिए गाइडेंस मिलेगा, चीजें वहां से ऑपरेट होंगी और उसके बाद फुल इंडिपेंडेंट वो अपना campus चलेगा। But IIITV ICD case में ये नहीं है, IIIT Vadodara में ही सारी चीजें हो रही होंगी। आपको एक campus मिल रहा है पढ़ने के लिए, रहने के लिए। और इसी के साथ स्टूडेंट ने मेंशन किया क्या, फैकल्टी के बारे में कि the supporting staff are very helpful and if you find any difficulty during any academic related issues you can freely reach out to them out in midnight also. आप रात में भी जा सकते हो फैकल्टी के यहाँ, ठीक है, बढ़िया बात है। Most of the teaching staff are from IIIT Vadodara, while some other are from various NITs and IITs too, having experience ranging from 10 to 30 years. अभी हमने कुछ नए नए ट्रिपल आई टी डिस्कस किए जिसमें बताया जा रहा था कि फैकल्टी जो है काफी नए हैं, एक्सपीरियंस नहीं है उतने ढंग से, अभी एफिशिएंटली पढ़ा नहीं पा रहे हैं। बट यहाँ हमें देखने को मिला कि IIIT Vadodara के प्रोफेसर सबको देखने को मिल रहे होंगे, इवन कुछ एनआईटीज और आईआईटीज के भी हैं जिनके पास 10 से लेकर 30 साल का एक्सपीरियंस है, बढ़िया बात है। All the faculty members have done PhD in their respective domain, ठीक है। The curriculum is same as IIIT Vadodara. IIIT Vadodara का ही सिलेबस ऑफ कोर्स पूरा सिंक में चल रहा है, which is already well designed and industry ready. तो फेस्ट हमने डिस्कस कर लिया, sports facility, hostel, mess, campus infrastructure, placements, cut off, admission process, सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया फीस स्ट्रक्चर के साथ। अब IIITV ICD से जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हो, आपको अपना कुछ पॉइंट शेयर करना हो, आपका अपना ओपिनियन क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है, कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। अब अगर आप किसी दूसरे और engineering college के स्टूडेंट हो, अगर आपके engineering college का review अभी तक हमारे चैनल पर नहीं आया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक Google Form देखने को मिलेगा जिसमें हर छोटे से बड़े सवाल college को लेकर पूछ रखे गए हैं। तो आप अपने college का हर छोटा से बड़ा डिटेल, लेटेस्ट अपडेटेड डिटेल उसमें शेयर करना ना भूलें। उस Google Form में लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इससे मैं आपके college का latest updated college review video जल्द से जल्द बना पाऊंगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोलकर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice day. Wish you all the best for future. Enjoy journey.